हेलो दोस्तों कैसे हूँ आप मेरे नाम है नवीन और आप देख रहे हैं नीयो वल्डेग यूट्यूब चैनल दोस्तों आप सभी के लिए बड़ी गुड नियोज है और आज का ये वीडियो काफी खास होने वाला है आप सभी के इंडिगेट्स के लिए क्योंकि दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे एंटी पीसी की लेटेस्ट रिकुर्मेंट के बारे में जिसका नई भरती का नया ओफिशन नोटिफिकेशन जारी हो चुका है दोस्तों एंटी पीजी की तरफ से इस साल 2023 की नई वेकिंसी आ चुकी है आवेदन ओनलाइन शुरू हो चुके हैं अगर आप केवल तेंद क्लास पास भी हैं तो आप सभी के इंडिगेट्स हो हैं 100% एलिजिबल के अप्लाइक कर सकते हैं तेंद के अलावा अगर आप आप सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरू दबाएं ताकि हर एक नई भरती की सूचन आपको सबसे पहले मिल सकें वीडियो को लाइक जरू कीजिएगा तो आगे बढ़ते हैं दोस्तों बात करते हैं NTPC Recruitment 2023 के बारे में जिसका नई भरती का नया Official Notification जारी हो चुका है दसवी किलास से लेकर के बारवी किलास और ग्रिजूट पास सभी क्वालिफाइट के इंडिगेट्स अप्लाइए कर सकते हैं यहाँ पर दोस्तों आपको सबसे पहले लेटेस्ट गवर्मेंट जॉब की जानकर दी जाती है तो हम आचुके हैं सीधा हमारी Official वापसाइट पर उससे पहले आपको दिखा दे कि NTPC की तरफ से ये Online Forum मागगे जा रहे हैं इसको आपको भर लेना है सब्मेट कर लेना है बकि सभी जानकर ये आपको वापसाइट की थूर मिल जाएगी तो वापसाइट पर आ चुके हैं बात करेंगे NTPC Recruitment 2023 के बारे में तो फाइनली National Thermal Power Corporation Limited NTPC की तरफ से आ चुकी है नई वेकेंसी वेकेंसी की बात किसा है तो डिप्लोमा ट्रेनी की वेकेंसी है असिस्टेंट मेटेरियल स्टोर कीपर की वेकेंसी है टोटल पचास पोस्ट पर भरती निकाली गई है और सालरी 55,000 रुपे पर मंत मिलेगी सेलेक्शन का प्रोसेस जो रहेगा एस पर रूल से और अलवर इंडिया की जॉब लोकेशन है और और अल इंडिया के सभी के इंडियेट्स मेल और फिमेल अपलाए कर सकते हैं वहीं दोस्तों एस लिमीट जो है 18 से 38 साल रखी गई है और आप्निकेशन फीज जो है जनल ओबी सी के लिए 300 है सी एस्ट के लिए फ्री है और पेमेंट सिर्फ आपको ओनलाइन करना होगा क्वालिफिकेशन में तेंथ, आईटिय, डिप्लॉण, डिग्री पास सभी के इंडियेट्स जो हैं अपलाए कर सकते हैं और इसके आवेजन जो हैं आपसे ओनलाइन माँगे जा रहे हैं 13 अगस से शुरू हो चुके हैं यहां से आपको फिलीट करना है आपके सामने आ जाएगा उनलाइन फोरम जिसको आपको सब्मीट करना होगा भर करके आपका नाम क्या है, डिट ओबर्थ क्या है आपकी सपोस्ट के लिए अपलाए कर रहे हैं वो सलेक्क कर लेना है उसके बाद आपका email ID क्या है, password क्या है, mobile number क्या है इस सब आपको जानकर देनी होगी और जो भी आपसे जानकर मांगी जारी है वो fill up करना है, submit करना है उसके बाद आपको login करके apply कर देना है ठीके, कोई भी doubt से तो comment कीजेगा वीडियो को like और चैनल को subscribe जरु किजेगा थेंक यू सो मच